मॉर्निंग। स्क्रीन पे आपके है municipal corporation of greater Mumbai versus Ankita Sinha. ये अंकिता सिन्हा की judgement honourable full bench of supreme court ने 2021 में दी है। मैं PAN INDIA आउटरीच प्रोग्राम के तहत अपने पैरालीगल वॉलंटियर्स और बाकी स्टेक होल्डर्स को ये बताना चाहूँगा कि आप गांव-गांव जाएं, डोर टू डोर कैंपेन करें, एक जगह को तीन बार विजिट करें और उस दौरान ये बताएं कि कहीं पर भी आपके घर का जो कचरा है, जो गार्बेज डिस्पोजल है, अगर उसके लिए म्यूनिसिपैलिटी आपको दो अलग-अलग तरीके के कलर का डस्टबिन नहीं दे रही, यानी कि ब्लू और ग्रीन, तो वो अपराध नहीं है, वो रादर एक क्राइम नहीं है, बल्कि अपने ही पाँव में कुल्हाड़ी मारने जैसा है। आपको अगर सरकार से ये मदद नहीं भी मिलती तो हम आपको ये रिक्वेस्ट करते हैं पैरालीगल वॉलंटियर्स के तहत कि आप उनको खड्डा खोद के दें और ये रिक्वेस्ट करें कि जो बायोडिग्रेडेबल हैं घर में भिंडी, तोरी, टमाटर, बैगन, आलू, रोज़ हम इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। उनके छिलके को अगर हम एक जगह इकट्ठा करें, धरती माँ को ही सौंप दें, तो वो उसका खाद बना देती है। केंचुए से लेकर सारे जानवरों का वो भोजन है जो आपके लिए वेस्ट है। अगर आप खुले में डालते हैं तो केवल बैक्टीरिया के कारण बदबू नहीं, बल्कि फाउल स्मेल से बीमारियां और कई तरह के गंदगी से आपका पूरा शहर गंदा लगता है। स्वच्छता अभियान जो है 2 अक्टूबर से 14/11 तक हम कानून की रोशनी तो पहुंचा ही रहे हैं, साथ में municipal corporation of greater Mumbai Ankita Sharma की जजमेंट के तहत आपको बता दें कि भारत में एनवायरनमेंट को लेकर एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल बनाया गया है, जो केवल फैसले नहीं करती, ये एक मिशन पे है और इसीलिए ऑनरेबल एनजीटी के पास पूरी पावर है कि वो ट्रुथ को फाइंड करने के लिए सुओमोटू यानी स्वतः संज्ञान ले सके। यानी कि अगर आपके सिरमौर से घग्गर नदी शुरू होती है जो चंडीगढ़ के सुखना तक जाती है, तो सुखना अगर साफ रखना है, ज़िंदा रखना है, तो सिरमौर में भी गंदगी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये नदी, नाले, हवा, पानी ये किसी टेरिटोरियल बाउंड्रीज के मोहताज नहीं होते। कनाडा में अगर कोई नदी में बायोडिग्रेडेबल सामान को ना फेंके, नॉन बायोडिग्रेडेबल चीज़ें फेंके, आप मास्क यूज़ कर रहे हैं, वेस्ट हो गया, गंदगी लग गई, इसलिए कनाडा के नदी से होता हुआ पूरे भारत तक भी पहुंचने के पूरे संभावनाएं हैं। और जितने भी हमारे ब्लू व्हेल से लेकर मच्छियां हैं या कछुए हैं, टोटोटॉइज हैं, टर्टल हैं, उनके मुंह में फंस जा रहा है। और आप व्हाट्सएप के वीडियो देखकर पाँच छः बार सर्कुलेट कर कर फिर इंसेंसिटाइज होकर अपने ही कार से बैठे बैठे टॉफ़ी का छिलका बाहर फेंक देते हैं और देखते देखते वो आपका एक छिलका पहाड़ के रूप में, पर्वत के रूप में नज़र आने लगता है। ये सब प्रॉब्लम है गार्बेज डिस्पोजल के लेकर हमारे देश में सेंसिटाइजेशन ना होना।
इस पटल से मैं आप सबको ये कहना चाहूँगा, ऑनरेबल एनजीटी अपना काम कर रही है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है इन्वायरमेंट को प्रोटेक्शन को लेकर प्रोएक्टिव अप्रोच ही चाहिए, इसीलिए एनजीटी बिना किसी की एप्लीकेशन और पिटीशन के भी स्वतः संज्ञान लेकर घग्गर नदी को साफ करवा सकती है, मार्कंडेय नदी को साफ करवा सकती है और उसके लिए ऑलरेडी पूरे टॉप लेवल ऑफिसर्स की टीम को बिठाया गया है, जिसमें सेक्रेटरी बतौर DLSA Sirmaur एट नाहन भी पार्टिसिपेट करती है। लेकिन इतने से नहीं होगा, महकमा अपना काम कर रही है, सरकार, NGT, honourable supreme court, NALSA सब अपना काम कर रहे हैं। लेकिन पैरालीगल वॉलेंटियर्स को ये बताना है, सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स में, इन्वायरमेंट इंडेक्स में लगातार हम वर्स्ट परफॉर्मेंस दे रहे हैं। वर्ल्ड की टॉप ट्वेंटी नदियों में अगर सोलह मोस्ट पॉल्यूटेड है तो इंडिया में। एयर की क्वालिटी ऐसी हो चुकी है कि ताजमहल से लेकर आपके लंग्स यानी आपके बॉडी का ताजमहल भी पॉल्यूटेड हो रहा है। कोरोना में हमने देखा कि जब आपके लंग्स कमज़ोर होते हैं तो आप ज़्यादा सस्पेक्टेबल होते हैं, वल्नरेबल होते हैं और आप बीमार पड़ते हैं। थर्ड वेव में बच्चे ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उनके गले तक कोई भी इंक्यूबेशन पीरियड नहीं होगा, सीधे लंग्स पे अटैक होगा। अगर आप अपने बच्चों को सस्टेन करना चाहते हैं, मरने से पहले उनके लिए भी पेड़ छोड़ जाना चाहते हैं, मरने से पहले ये तय करना चाहते हैं कि आपके बच्चे भी अच्छी हवा में सांस ले सकें, धूप ले सकें, तो आज से ही आपको टॉफ़ी का छिलका अपनी जेब में रखना पड़ेगा जब तक कि ब्लू कलर का डस्टबिन ना दिखे। आप एक कोक की बोतल में टॉफ़ी के छिलके को, रैपर्स को डालते जाएं, डालते जाएं, डालते जाएं, पूरा भर दें। भरने के बाद उनको यूज़ करें, सीमेंट लगा के नहीं, मिट्टी लगा के, मड लगा के उसको बैठने का एक बना दें। इससे पॉल्यूशन भी दूर होगा और आपके लिए बैठने का एक बैठक बन जाएगा। ऐसी छोटे-छोटे प्रयासों से प्लास्टिक से पेट्रोल बन रहा है, डीजल बन रहा है, बायोफ्यूल बन रहा है, बैक्टीरिया भी ईजाद किए गए हैं कि आप प्लास्टिक को भी बचा सकते हैं, रोड बना सकते हैं। पर बात है कि आपको वेस्ट में सोना देखना पड़ेगा। अपने बच्चों को ऐसी अपब्रिंगिंग दें कि उनका परसेप्शन चेंज हो। आज स्वीडन के या फिनलैंड के बच्चे को कोई गंदगी दिखाओ तो वो कहेगा वाओ, ये तो गोल्ड है, सोना है, इससे तो मैं पैसा कमा सकता हूँ। लेकिन हम इंडिया के बच्चों को देखें तो छी, गंदगी है। और ये एक एटीट्यूड है जो हमारे देश की जीडीपी पे भी फ़र्क डालता है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के बाद आप अपने हिस्से की ईमानदारी ज़रूर करेंगे। अंकिता सिन्हा की तरह आप भी सुओ मोटू संज्ञान लेंगे अपने अपने जगह, किसी का इंतज़ार नहीं करेंगे म्यूनिसिपैलिटी के गाड़ी का, और ख़ुद उस कचरे को उठाकर डस्टबिन तक पहुंचाएंगे। जय हिंद, जय हिमाचल।